श्रीमती गिरजा देवी रानी भद्री बाबा के प्रति अपना आभार प्रकट करते हुए कहती हैं कि श्री चरणों की महान अनुकंपा मेरे ऊपर हमेशा बनी रही और मुझे उनके दर्शन सुलभ होते रहे। जब राजा भद्री कुलपति होकर पंतनगर विश्वविद्यालय में आए तो मैं भी उनके साथ थी। कुछ दिनों बाद मेरी भी की तबीयत बहुत खराब हो गई। इससे मैं अत्यंत चिंतित हो उठी और उस परेशानी में रोने लगी। उसी समय आकर बाबा ने मुझे परेशानी से मुक्त किया और बोले, रो मत, तेरी माँ ठीक हो जाएगी। इसी प्रकार सन 1964 में मेरी लड़की अलका की शादी हो रही थी। उस समय भी मैं बड़ी परेशानी में थी। तभी आराध्य देव श्री महाराज जी बिना किसी पूर्व सूचना के लखनऊ मेरी कोठी में पहुंच गए और लड़की को आशीर्वाद देकर चले गए। मेरी समस्त परेशानियों स्वतः गायब हो गईं और विवाह कार्य बहुत सुख और शांति से पूर्ण हुआ।